बिल्कुल, और जिन तस्वीरों का आपने जिक्र किया कि भंगड़ा करते हुए दिखाई दे रहे हैं, जो वहां पर इंडियंस रहते हैं, वो तस्वीरें भी हमने दिखा दी है। ये तस्वीरें देखिए, ट्रंप के ये तमाम समर्थक हैं और यहाँ पर भंगड़ा करते हुए, हालांकि दीपक जी के पास वॉशिंगटन से जो मैसेज आ रहे हैं उसमें कमला हैरिस के लिए आ, मायूसी है कि वो क्यों नहीं जीती। तो कुल मिलाकर यहाँ पर भी ये समुदाय बटा हुआ नजर आ रहा है, लेकिन ज्यादातर जो भारतीय हैं वो डोनाल्ड ट्रंप के समर्थक ही दिखाई दिए थे, ये बात भी हमने देखी है। विशाल, अब सीधे आपके पास आते हुए, विशाल, जब भी हमने दुनिया भर के तमाम देशों को उठाकर देख लें, हिंदुस्तान को उठाकर देख लें, दुनिया का सबसे पुराना लोकतंत्र है अमेरिका, उसके बावजूद वहां पर जब जब महिला उम्मीदवार आगे आती हैं ले अब उनको वहां की जनता खारिज कर देती है। अभी हम सबने देखा गर्भपात के मुद्दे को लेकर किस तरह से वो आगे बढ़ी, लेकिन उसके बावजूद ये मामला इतना ज्यादा असर नहीं कर पाया जितनी की उम्मीद की जा रही थी। इसकी बड़ी वजह आप क्या मानते हैं?
चित्रा देखिए, इसकी सबसे बड़ी वजह बाइडेन खुद माने जाएंगे, क्योंकि बाइडेन को लेकर एक बहुत ज्यादा निराशा अमेरिका की जनता के बीच में देखा गया पिछले चार सालों में। और जब बाइडेन अपने उम्मीदवारी से हटने का ऐलान करते हैं तब तक ऐसा लगता है कि काफी देर हो जाती है, लेकिन फिर भी कमला हैरिस ने उस लड़ाई को काफी आगे तक लेकर आई। और जो चुनाव से पहले के एग्जिट पोल सामने आ रहे थे, ओपिनियन पोल सामने आ रहे थे, उसमें दो बहुत करीबी मुकाबला दिखाया जा रहा था। और अभी भी जो अलग अलग स्टेट्स दोनों पार्टियों के बीच में बटे हुए हैं, एक तरह से कहा जाए, वो अपने अपने स्टेट्स को जीतने में सफल होते हुए दिखाई दे रहे हैं। उसमें कोई परिवर्तन नहीं है। परिवर्तन सिर्फ हुआ है जो स्विंग स्टेट्स हैं, क्योंकि पिछली बार इन सात स्विंग स्टेट्स में से बाइडेन छह स्टेट्स में चुनाव जीत गए थे। सिर्फ नॉर्थ कैरोलिना ही ऐसा राज्य था जहां डोनाल्ड ट्रंप चुनाव जीते थे, लेकिन इस बार वहां पूरी तस्वीर पलटी हुई दिखाई दे रही है। सात में से छह पर डोनाल्ड ट्रंप आगे दिखाई दे रहे हैं, जबकि नॉर्थ कैरोलिना को वो जीत चुके हैं और जॉर्जिया में नब्बे फीसदी से ज्यादा काउंटिंग पूरी हो चुकी है और ऐसी उम्मीद जताई जा रही है कि जॉर्जिया डोनाल्ड ट्रंप के खाते में ही जाएगी।
हम्म
इसके साथ ही साथ दो और बड़े राज्य, पेंसिल्वेनिया जहां पर उन्नीस इलेक्टोरल कॉलेज के वोट हैं, वहां पर भी अब बहुत मुश्किल ऐसा है कि कमला हैरिस वापसी कर पाए, क्योंकि अधिकतर वोटों की गिनती हो चुकी है और डोनाल्ड ट्रंप अच्छे खासे वोटों से आगे चल रहे हैं। इसके अलावा विस्कॉन्सिन में भी डोनाल्ड ट्रंप अच्छे खासे वोटों से आगे चल रहे हैं, यहां पर भी वोटों की गिनती लगभग लगभग साठ परसेंट के ऊपर हो चुकी है। अब सिर्फ बचता है मिशिगन, जहां पर मात्र चालीस फीसदी वोटिंग हुई है, ट्रंप आगे हैं, वहां पर देखना होगा कि क्या होता है।
जी विशाल, लेकिन अब सिर्फ 16 इलेक्टोरल वोट ही पीछे हैं। 232 पर डोनाल्ड ट्रंप आंकड़े एक बार फिर से यहां पर पलट गए हैं, जबकि कमला हैरिस 216 के साथ। तो क्या यहां पर कोई बहुत बड़ा उलटफेर होता हुआ दिखेगा आगे आने वाले वक्त में? देखिए 232 पर यहां पर डोनाल्ड ट्रंप का मुस्कुराता हुआ चेहरा, 216 के साथ कमला हैरिस, और लगातार वो आगे अपनी बढ़त के साथ है। और यहां पर जो ट्रंप का आंकड़ा है वो स्थिर हो गया है, जबकि कमला हैरिस ने यहां पर अपनी थोड़ी बढ़त बना ली है। क्या ये पलटेगा आंकड़ा? ये बड़ा सवाल बना हुआ है। हालांकि अभी भी सोलह का यहां पर फर्क है, लेकिन बाकी जैसे जैसे बाकी राज्यों के आंकड़े सामने आएंगे, क्या इसमें बहुत बड़ा कोई उलटफेर हो सकता है, ये देखना महत्वपूर्ण रहेगा। लेकिन अब तक के ये आंकड़े लगातार ट्रंप की बढ़त जारी है, लेकिन कमला हैरिस पीछा छोड़ने को तैयार नहीं है और ये आंकड़े अपने आप में काफी ज्यादा दिलचस्प अमेरिका के, और शायद यही कारण है कि इस वक्त आपको बताते चले अमेरिका के अलग-अलग हिस्सों में भारी तादाद में जो लोग सड़कों पे खड़े होकर वहां पे टेलीविजन स्क्रीन पर अपनी गहरी नजरें गड़ाए हुए हैं, वो भी दिल थामकर अभी सेलिब्रेट करने से वो बच रहे हैं। थोड़ा इंतजार कर लिया जाए। ट्रंप के समर्थक भारी तादाद में हैं, दूसरे हिस्सों में यहां पर कमला हैरिस के समर्थक हैं, लेकिन इन सब के बीच अमेरिकी राष्ट्रपति चुनाव पर सभी की निगाहें, दुनिया भर की नजरें टिकी हुई हैं। अमेरिका का अगला राष्ट्रपति कौन होगा, इसकी तस्वीर चंद घंटों में साफ हो जाएगी। वहीं मशहूर उद्योगपति Elon Musk और डोनाल्ड ट्रंप के साथ में तस्वीरें सामने आई हैं, जिसमें Elon Musk ट्रंप के साथ चुनावी नतीजे देख रहे हैं। ये तस्वीरें आपके सामने हैं। आपको बताते चले, मस्क कई बार ट्रंप को वोट देने की अपील कर चुके हैं। अब चुनावी नतीजों के दिन भी ट्रंप के साथ ही वो बैठे हुए दिखाई दे रहे हैं और दिल थाम कर यहां पर सभी इंतजार कर रहे हैं कि ट्रंप किस तरह से जीतते हैं। भारी भरकम चंदा भी उनकी ओर से दिया गया है। यहां पर डोनाल्ड ट्रंप को लगातार उनकी ओर से अपील की गई। सोशल मीडिया एक्स के जरिए भी उन्होंने पूरा का पूरा माहौल बनाया डोनाल्ड ट्रंप के लिए लगातार, और यहां तक उनकी ओर से कह दिया गया कि अगर ट्रंप नहीं जीतते हैं तो फिर जो लोकतंत्र है अमेरिका का वो खतरे में आ जाएगा। हाल के दिनों में विशाल, आ, यही बातें हमने देखा था हिंदुस्तान के संदर्भ में भी, कैसे विरोधी पार्टियों की ओर से कही गई थी कि अगर जीत नहीं हुई तो कैसे लोकतंत्र खतरे में आ जाएगा। तमाम विरोधी पार्टियां बार-बार इसका जिक्र करती रहती हैं, लेकिन Elon Musk की ये तस्वीरें ट्रंप के साथ सभी इंतजार कर रहे हैं और अभी चेहरे पर वो मुस्कुराहट भी नजर नहीं आ रही है। तनाव का माहौल है और आंकड़े भी तनाव की ओर ही इशारा कर रहे हैं। दो सौ बत्तीस ट्रंप, दो सौ सोलह कमला हैरिस।
देखिए चित्रा, जब पिछली बार के चुनाव नतीजे आ रहे थे तो कुछ इसी तरह के नतीजे सामने आ रहे थे और इसीलिए स्विंग स्टेट्स के वोटों की जो गिनती है वही सबसे महत्वपूर्ण होगा, क्योंकि अगर बहुत कम मार्जिन होगा तो इस बात की भी संभावना है कि जो उम्मीदवार पीछे रहे वो रिकाउंटिंग की भी मांग कर सकता है वोटों को वेरीफाई करने के लिए। तो ऐसी स्थिति में जहां बहुत क्लोज मार्जिन होगा वहां पर वोटों की गिनती में और ज्यादा समय लग सकता है और इसीलिए ये सात स्विंग स्टेट्स सबसे महत्वपूर्ण है। नॉर्थ कैरोलिना डोनाल्ड ट्रंप जीत चुके हैं, वो पिछली बार भी ये राज्य जीते थे, लेकिन जो Elon Musk और डोनाल्ड ट्रंप को काफी खुश करने वाली तस्वीर दिख रही है वो पेंसिल्वेनिया से सामने आ रही है, जहां पर डोनाल्ड ट्रंप अच्छे खासे वोटों से आगे चल रहे हैं। और साथ ही ऐसी ही कुछ तस्वीर हमें विस्कॉन्सिन से सामने आ रही है जहां डोनाल्ड ट्रंप आगे चल रहे हैं।
उन तस्वीरों पर हम आएंगे। दीपक जी, मैं चाहूंगी जरा फुल फ्रेम में आप दिखाइए डोनाल्ड ट्रंप और Elon Musk के साथ वहां पर एक छोटे बच्चे की तस्वीर है। ये तस्वीरें बहुत इंटरेस्टिंग है, सभी इस समय बहुत गौर से देख रहे हैं, वहां पर कुछ खा भी रहे हैं, लेकिन तनाव भी है और बाकायदा ब्रीफिंग भी की जा रही है कि अभी की क्या स्थिति है। इन तस्वीरों पर किस तरह की टिप्पणी आप करना चाहेंगे दीपक जी?
ये बच्चे को मैं पहचान नहीं पा रहा कौन है, but maybe the future of America. <laughs> तो वो वहाँ पर उनको दिखाया है, जिस ऑल्सो थोड़ा सा ह्यूमन टच भी दिखाते हैं।
आप जिन्हें पहचान रहे हैं उनकी बॉडी लैंग्वेज क्या बता रही है?
उनकी बॉडी लैंग्वेज ये बता रही है कि इससे पहले कि आई ब्रेक आउट मैं भांगड़ा शुरू कर दूं, जरा मैं और 15-20 मिनट या आधा घंटा रुक जाऊं कि फाइनल रिजल्ट्स आ जाए। बड़ा कॉशियस टाइप का व्यक्ति है, इतने पैसे ऐसे तो नहीं बनाए हैं उसने। तो जहां पे इसने अपना पैसा लगाया है इस इलेक्शन में, वो तो डोनाल्ड ट्रंप पे है, और अब उसको क्या उसका रिवॉर्ड मिलेगा ये तो फिर आ, समय ही आपको बताएगा। ये तो।
आशीष, एक बड़ी दिलचस्प अगर हिंदुस्तान के संदर्भ में देखूं, यहाँ के उद्योगपति जो हमारे रहते हैं वो कभी भी खुलकर किसी पार्टी का समर्थन नहीं करते हैं, जिसकी भी सरकार बनती है उससे अपने रिश्ते अच्छे करने की कोशिश करते हैं। लेकिन Elon Musk ने ऐसा लग रहा था कि बिल्कुल उन्होंने टक्कर ले ली है कमला हैरिस से, और जितना ट्रंप निशाने पर लेते थे सामने वाली पार्टी को, उससे ज्यादा Elon Musk निशाने पर लेते हुए दिखाई देते थे।
देखिए, शायद उन्होंने पल्स रीड कर लिया था। बहुत बड़े उद्योगपति हैं, पूरी दुनिया उनको जानती है। अमेरिका की नर्व्स, मुझे लगता है उनको पहले से इस बात का एहसास हो गया था कि कहीं ना कहीं डोनाल्ड ट्रंप को एज है। और क्या वजह है कि वन मिलियन यूएस डॉलर्स उसको लेकर के बड़ा विवाद भी हो गया, ऐलान कर दिया while the process of voting Elon Musk की तरफ से दिया जाएगा। तो मुझे लगता है ये तस्वीरें अपने आप में सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है that he is completely associated, आप सही कह रही हैं, डोनाल्ड ट्रंप के साथ, और ये उम्मीद लगाए बैठे हैं, ये गुंजाइश तलाश कर रहे हैं कि जल्द से जल्द वैसे ही नतीजे आए जैसा कि अभी तक ट्रेंड में दिख रहा है। और अगर ऐसा होता है तो it's a win win situation. मुझे लगता है कैलकुलेटिव रिस्क लिया है और अभी तक तो ऐसा लग रहा है कि उनके लिए पे ऑफ कर रहा है।
लेकिन जैसे ही कमला हैरिस का आंकड़ा 216 पर पहुंचा होगा, 232 के साथ डोनाल्ड ट्रंप, तो दिल की धड़कनें भी इन लोगों की वहां पर बढ़ रही होंगी। यकीनन ये जो आंकड़े हैं वो यकीनन अब उलटफेर की ओर क्या इशारा कर रहे हैं, या फिर ट्रंप बाजी मार ले जाएंगे? कमला हैरिस क्या वास्तव में कुछ ऐसा कमाल कर जाएंगे कि ट्रंप को पीछे छोड़ते हुए वो बन जाएंगे राष्ट्रपति अमेरिका की? कई ऐसे सवाल हैं जिनका जवाब मिलना अभी बाकी है।
ABP NEWS आपको रखे आगे।